हेलो प्यारे बच्चों, चलिए करते हैं कक्षा चार की गणित की कार्यपत्रक नंबर चौबीस और इसमें हम करेंगे पाठ नंबर ग्यारह पहाड़े और बंटवारे। देखते हैं प्रश्न नंबर एक, संख्या रेखा पर भाग कीजिए। बच्चों यहाँ पर संख्या रेखा दे रखी है, इस पर हमें भाग करना है। उदाहरण देखिए, बारह को जब हम दो से भाग करेंगे तो कितना आएगा? ये देखिए यहाँ से बारह है, हम देखते हैं कि बारह में दो कितनी बार आता है और हम इसको दो दो करके चलते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। इससे हमने ये देखा कि बारह में हम दो दो के छः हिस्से बना सकते हैं। तो बारह को दो पे भाग देने पर हमारा उत्तर आएगा छः। इसका पहला भाग देखते हैं। अब सोलह को चार से भाग देना है, हम फिर कहें करें वही करेंगे कि सोलह से हम चार चार कदम पीछे आएंगे। ये चार कदम आए एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार। जब हम चार बार पीछे आ गए तो हमें शून्य मिल गया और इसका मतलब ये हुआ कि सोलह को जब हम चार से भाग करेंगे तो चार मिलेंगे। इसी प्रकार जब पंद्रह को हम तीन से भाग करने के लिए हम पंद्रह से चलेंगे ज़ीरो की तरफ तीन तीन कदम और गिनेंगे कितनी बार हम चले, तो एक दो तीन चार पाँच और पाँच कदम चल करके हम ज़ीरो पर पहुंच गए। तो पंद्रह को तीन से भाग देने पर उत्तर मिलता है पाँच। इसी प्रकार हम बारह को चार से भाग करेंगे तो देखते हैं बारह से हम चलेंगे तीन तीन कदम पीछे, एक दो तीन, तो हमें तीन बार पीछे आना पड़ा और बारह को चार से भाग करके उत्तर मिला हमें तीन। देखते हैं प्रश्न नंबर दो, इन शब्दों को समझिए और पहचानिए। अब यहाँ पर कुछ शब्द दे रखे हैं। भाज्य, जिस संख्या को हम भाग करते हैं उसे भाज्य कहा जाता है। भाजक, और जिस संख्या से भाग किया जाता है वह भाजक कहलाती है। भागफल, भाग करने पर हमें जो उत्तर मिलता है वह भागफल कहलाता है। जैसे अठारह को हम तीन से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा छः, इसमें भाज्य होगा अठारह, भाजक होगा तीन और भागफल है छः। अब इसी को आधार बनाते हुए हम इन प्रश्नों को हल करते हैं। इक्कीस को सात से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा तीन, भाज्य हुआ इक्कीस, भाजक है सात और भागफल है तीन। पच्चीस को पाँच से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा पाँच, भाज्य है पच्चीस, भाजक है पाँच और भागफल है पाँच। इसी प्रकार छत्तीस को चार से भाग देने पर उत्तर मिलता है नौ, भाज्य है छत्तीस, भाजक है चार और भागफल है नौ। प्रश्न नंबर तीन देखिए, निम्न सवालों को हल करना है। पहले में जो संख्याएं चार से पूरी पूरी भाग हो सकती हैं उन पर गोला लगाना है। तो चार से पूरी तरह भाग होने वाली संख्या है बारह, बीस और आठ। दूसरे भाग में जो संख्याएं सोलह को पूर्णतः भाग करती हैं, यानी जो संख्याएं सोलह को पूरा पूरा भाग कर देती हैं उन पर गोला लगाना है। तो सोलह को पूरा भाग करने वाली संख्याएं हैं दो, चार और आठ।
तीसरे भाग में देखिए कौन सी संख्याएं उनचास को पूर्णतः भाग कर सकती हैं। अब उनचास को पूरा भाग करने वाली संख्याएं ढूंढनी है, वो है सात और एक। प्रश्न नंबर चार देखिए, ऋतु जानना चाहती है चौंसठ को जब चार से भाग करेंगे तो कितना होगा। उसकी बहन ने उसे यह तरीका बताया। उसने चौंसठ को चार से भाग देने के लिए यह तरीका अपनाया। चार को दस बार पहाड़े से गिना तो चालीस आया और उसने चौंसठ में से चालीस को घटा दिया, उत्तर आया चौबीस। और फिर उसने देखा कि चार के पहाड़े में चौबीस छः बार में आता है, तो उसने यहाँ पर चौबीस लिख दिया और घटा करने पर उत्तर आया जीरो। भाग के सवाल में जब उत्तर यहाँ पर जीरो आ जाए तो इसका मतलब है कि यह भाग हमारा पूरा हो गया है। और देखिए यहाँ पर दस जमा छः ये होता है सोलह। सोलह को जब हम चार से गुणा करेंगे तो हमारा उत्तर आएगा चौंसठ और ये चौंसठ हमारा यहाँ पर भाज्य भी दे रखा था। अब इसी प्रकार आपको ये प्रश्न करने हैं। पहला देखिए, बारह को तीन से भाग करेंगे, तीन के पहाड़े में चार बार पढ़ने पर बारह आता है, बारह को बारह से भाग माइनस कर देंगे तो उत्तर आएगा जीरो। इसी प्रकार पैंतालीस को तीन से भाग करेंगे, तीन, तीन के पहाड़े में तीस आता है दस बार पढ़ने पर, पैंतालीस में से तीस घटाएंगे तो उत्तर आएगा पंद्रह। अब पंद्रह तीन के पहाड़े में पाँच बार में आता है तो पाँच तिया पंद्रह, उत्तर आया शून्य। आगे देखते हैं तीसरे भाग में बत्तीस को चार से भाग करेंगे तो चार के पहाड़े में आठ बार पढ़ने पर बत्तीस आता है और यहाँ पर शेषफल आएगा शून्य। पाँच के पहाड़े में दस बार पढ़ने पर पचास आता है, यहाँ पर आएगा पचास, साठ में से पचास जाएंगे तो उत्तर बचेगा दस और पाँच के पहाड़े में दो बार पढ़ने पर दस आ जाता है, दस में से दस जाएंगे तो उत्तर बचा जीरो। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, आठ डिब्बों में अड़तालीस पेंसिलें रखनी हैं, हर डिब्बे में बराबर पेंसिलें रखी जाएंगी, हर डिब्बे में कितनी पेंसिल रखी जाएंगी? तो अड़तालीस पेंसिलों को अगर आठ डिब्बों में रखना है, हम अड़तालीस को आठ से भाग कर देंगे, उत्तर आएगा छः। हमें उत्तर मिला हर डिब्बे में छः पेंसिलें रखी जाएंगी। बच्चों यहाँ पर हमारी गणित की कार्यपत्रक समाप्त होती है। अन्य विषयों की कार्यपत्रक के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।